Hello everyone, how are you all? I do hope that you all are doing really very well. मैं आप सभी का बहुत बहुत वेलकम करता हूं। आज हम वोकेबुलरी की एक और क्लास करने जा रहे हैं। बहुत सारे वर्ड्स आज हम सीखेंगे और वो भी बिल्कुल सिंपलर वे से, रूट वर्ड्स के साथ। तो without much ado I think we should start our class. देखिएगा, सबसे पहले मैंने लिखा हुआ है ego, E G O, ego. Ego आपने बहुत बार सुना होगा, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ ये लैटिन लैंग्वेज से लिया हुआ वर्ड है इंग्लिश के अंदर। और लैटिन लैंग्वेज में ईगो का मीनिंग होता है आई, यानी मैं। तो ये जितने भी वर्ड मैंने लिखे हुए हैं वो सिर्फ मैं और मैं के बारे में बात करेंगे। ज़रा देखिएगा, ईगोइस्ट, सबसे पहले E G O I S T, egoist में मीनिंग हमारा निकल करके आता है मैं सबसे पहले। अगर कोई ऐसा पर्सनैलिटी, ऐसा व्यक्ति हो कि क्यू में सबसे पहले मैं होना चाहिए, मैं सबसे आगे खड़ा होना चाहिए, तो उस तरह के व्यक्तित्व को हम बोलेंगे ईगोइस्ट पर्सनैलिटी, ईगोइस्ट मैन। अब देखिए ईगोटिस्ट, ईगोटिस्ट क्या होता है? अपने बारे में बहुत ज़्यादा घमंडी होता है, इतना भ्रमित होता है कि पराकाष्ठा हो जाए कि वो ये बोलेगा कि हाँ मैं जो हूँ वो बिल्कुल सही कर रहा हूँ, मैं जो हूँ जो कर रहा हूँ वैसा ही आप करो। तो उस तरह का जो व्यक्तित्व होगा वो ईगोटिस्ट कहलाएगा। उसके बाद में ईगोसेंट्रिक, ईगोसेंट्रिक ये बोलेगा कि मुझको ध्यान में रख कर के ही सारी बातें होनी चाहिए, यानी जो पॉलिसीज़ बने वो मुझको ध्यान में रख कर के बने और जो मैं करूं वो सब पर अप्लाई हो जाए। तो इस तरह का व्यक्ति ये रहेगा कि मैं सबके सेंटर में रहना चाहिए। ईगोमैनियक, ईगोमैनियक क्या कहेगा कि मैं और सिर्फ मैं की धुन में पागल इंसान रहेगा। वो ये बोलेगा मैं हर बात में मैं ऐसा कर दूं, मैं ऐसा कर दूं, मैं ऐसा कर दूं। अगर इस तरह का व्यक्ति आपको आसपास देखने को मिले तो वो ईगोमैनियक होगा। ओके, उसके बाद देखिए वो जिस तरह का व्यवहार कर रहा है, जो उसकी प्रैक्टिस है, वो क्या कहलाएगी? ईगोमैनियकल कहलाएगी। यानी ईगोमैनियक जो व्यवहार करेगा, जैसा व्यवहार करेगा, वो प्रैक्टिस क्या कहलाएगी? ईगोमैनियकल कहलाएगी। क्लियर? उसके बाद देखिए एस्केटिस, एस्केटिस जो है वो अपने आप में किस लैंग्वेज का लिया हुआ वर्ड है? ग्रीक लैंग्वेज से लिया हुआ वर्ड है। और ग्रीक लैंग्वेज में एस्केटिक वर्ड आता है। एस्केटिक का मीनिंग होता है संन्यासी, यानी ऐसा व्यक्ति जो अकेला रहे, जिसने समाज दुनियादारी को त्याग दिया हो, छोड़ दिया हो, उसको एस्केटिक बोलेंगे। और उसके द्वारा जो जिस तरह का जीवन यापन हो रहा है उसको बोलेंगे एस्केटिसिज्म। एस्केटिसिज्म संन्यासी दिनचर्या, यानी जो वो जिस तरह का जीवन यापन करेगा उसको बोलेंगे एस्केटिसिज्म। अब देखिएगा हम नेक्स्ट वर्ड पर आ जाते हैं, ऑल्टर। ऑल्टर लैटिन लैंग्वेज से लिया हुआ वर्ड है, इसका मीनिंग होता है अदर, यानी दूसरा। हम अब दूसरे व्यक्ति के बारे में ही बात करेंगे।
जरा देखिए, एल्ट्रुइस्टिक। एल्ट्रुइस्टिक होता है परोपकारी व्यक्ति, ऐसा व्यक्ति जो दूसरों के बारे में बहुत ज़्यादा सोचे, उनका भला चाहे, ऐसे पर्सनैलिटी को हम एल्ट्रुइस्टिक व्यक्ति बोलेंगे, एल्ट्रुइस्टिक पर्सनैलिटी बोलेंगे। और जिस तरह की प्रैक्टिस, जिस तरह का काम वो कर रहा है, उस परोपकारी काम को हम बोलेंगे एल्ट्रुइज्म। यानी परोपकारिता के कार्य को क्या बोलते हैं, परोपकारिता को क्या बोलते हैं, एल्ट्रुइज्म बोलते हैं। और एल्ट्रुइज्म कौन करेगा, एल्ट्रुइस्टिक करेगा। तो दोनों का मीनिंग हुआ परोपकार से, दोनों का मीनिंग हुआ सर्विस से। फिर उसके बाद में देखिए ऑल्टरकेशन। ऑल्टरकेशन का मीनिंग होता है ऐसा झगड़ा जिसमें पराकाष्ठा हो जाए। पराकाष्ठा का मीनिंग हुआ शोरगुल की पराकाष्ठा हो जाए, बहुत ज़्यादा शोर शराबा हो, बहुत ज़्यादा आवाज़ें आ रही हो, उस तरह के झगड़े को ज़ोर ज़ोर से जो बोलते हैं उसको ऑल्टरकेशन बोलते हैं। उसके बाद में देखिएगा ऑल्टरेशन। ऑल्टरेशन का मीनिंग होगा किसी चीज़ में बदलाव करना। तो आप चेंज से इसको याद रख लीजिए, मॉडिफिकेशन से आप इसको याद रख लीजिए कि बदलाव अगर जहाँ जहाँ आपको दिखेगा वहाँ ऑल्टरेशन होगा। उसके बाद में देखिएगा ऑल्टर ईगो, मैंने राइट डाउन कर रखा है। ऑल्टर का मीनिंग दूसरा, ईगो का मीनिंग ये आई होता है। तो इसका मीनिंग क्या हुआ, अगर एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के समान सोचे, उस वो जैसा सोचे, जैसा व्यवहार करे, वैसा ही वो दूसरा व्यक्ति करे, तो वो पर्सनैलिटी कैसी हुई, वो ऑल्टर ईगो वाली पर्सनैलिटी कहलाएगी। उसके बाद में देखिए ऑल्टरनेट, क्योंकि ये वर्ड आपने सुना हुआ है ऑल्टरनेटिव और ऑल्टरनेट, फिर भी इसके साथ जितने भी वर्ड इंग्लिश में यूज़ होते हैं वो मैंने एक साथ लिख दिए हैं ताकि आपको कहीं पर भी कोई भी परेशानी का सामना ना करना पड़े। देखिए ऑल्टरनेट का मीनिंग होता है सब्सटीट्यूट, विकल्प, यानी जब हम एक चीज़ छोड़ें दूसरी चीज़ पे चले जाएं तब हम ऑल्टरनेट कर रहे हैं। जब एक चीज़ छोड़ें और दूसरी चीज़ पर चल रहे हैं तब हम ऑल्टरनेट कर रहे हैं। और जब हम कोई एक चीज़ छोड़ कर के दूसरी चीज़, दूसरी से तीसरी पर जा कर के एक चॉइस बना लेते हैं, तीसरी से फोर्थ पर चले गई, एक हमारी पसंद बन गई, हमने डिसीज़न ले लिया, तो उस डिसीज़न को हम ऑल्टरनेटिव बोलते हैं। यानी चॉइस को पसंद में या बोल सकते हैं, ऑल्टरनेटिव हम बोलते हैं। तो देखिए कितने कम समय में हमने कितने सारे वर्ड्स कर लिए हैं। सुपर फास्ट तरीके से मैं आपको करवा रहा हूँ। डोंट वरी, आपका टाइम बचाना, आपकी एनर्जी बचाना और आपको आगे किस तरीके से मैं लेकर के जाऊँ उसके लिए मैं बहुत अपने आप में सिंसियरिटी से मेहनत करता रहूँगा। बस आप जुड़े रहिए। Thank you very much for your time.